ये जो इतनी बड़ी बड़ी कंपनी है, ये सिर्फ दिल्ली सरकार के लिए दवा बना रही हैं। ये कंपनियाँ सबके लिए दवा बना रही है। केंद्र सरकार के अस्पतालों में भी यही कंपनियाँ दे रही हैं। भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश, हरियाणा में भी यही कंपनियाँ जो हैं दवाइयाँ दे रही हैं। तो हमारे लिए नकली बनाएँगे, उनके लिए असली बनाएँगे, ऐसा कोई ना होगा। यही दवाइयाँ हैं और ये एक नॉर्मल प्रैक्टिस है। दवाइयों के सैंपल पिक किए जाते हैं, उसके अंदर कोई दवाई अगर non standard, not up to the standard quality पाई जाती है तो उस दवाई को इस्तेमाल करने के लिए रोका जाता है। उसका पूरा का पूरा बैच उस कंपनी को वापस कर दिया जाता है, उसकी पेमेंट रोक दी जाती है और कहा जाता है कि आप अब नया बैच दीजिए जो स्टैंडर्ड क्वालिटी का हो। ऐसा भी नहीं है कि इस चीज को कहने से आप ब्लैकलिस्ट करते हैं कंपनी को। दिल्ली की जनता को हम लोग आश्वस्त करना चाहते हैं कि ये जो अफवाहें भारतीय जनता पार्टी फैला रही है वो किन कारणों से फैला रही है वो लोग वो जानते हैं, मगर मोटे तौर पे इस तरीके के टेस्ट्स दिल्ली के अस्पतालों में और अन्य अस्पतालों में एक रूटीन प्रोसेस के दौरान कराए जाते हैं। उसके अंदर कुछ दवाइयां कुछ टेस्टों के अंदर नॉट स्टैंडर्ड पाई जाती रही हैं, हर राज्य में पाई जाती हैं। आप एम्स में पता कीजिए, आरएमएल में पता कीजिए, वहां भी पक्का पाई जाती होंगी। और उनका यही प्रोसीजर होता है कि जो दवाई not of standard quality पाई जाती है वो वापस भेजी जाती है, उसकी जगह नया बैच आता है।